तो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने B Ed H P U B Ed की जो मेरिट लिस्ट है वो फाइनली रिलीज़ कर दी है अपनी वेबसाइट पे। तो सबसे पहले हम देखेंगे नॉन मेडिकल की मेरिट लिस्ट और एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ होगी गवर्नमेंट सीट्स के लिए, यानी कि शिमला एंड धर्मशाला के जो भी दो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, H P university and government college of teacher education Dharamshala के लिए, वहाँ किस किस स्टूडेंट के कितने रैंक तक सिलेक्शन हो सकती है, हम उसकी सीट्स भी डिस्कस करेंगे कि कहाँ कितनी सीट्स हैं। नॉन मेडिकल मेरिट जो है सबसे ज़्यादा हाईएस्ट 111 मार्क्स गई है। जो गवर्नमेंट सीट्स है हिमाचल प्रदेश में जनरल कैटेगरी की 44 सीट्स हैं, जनरल कैटेगरी की 44 seats are there in general category. तो जनरल कैटेगरी के लिए टॉप 50 में है, यानी कि टॉप 50 में जो जिनका रैंक है उनके चांसेस हैं कि उनकी गवर्नमेंट सीट्स उनकी पक्की है, 50-55 तक जिनके चांसेस है, क्योंकि कुछ बच्चे एडमिशन्स नहीं लेते हैं, कुछ सीट्स खाली रह जाती हैं तो वहाँ उनका एडजस्टमेंट हो जाता है। तो फर्स्ट राउंड में या सेकंड राउंड में उनका जो जनरल कैटेगरी से हैं, जनरल ओपन से है, बिल्कुल अनरिजर्व से, उनका शिमला या धर्मशाला में कहीं एक जगह पड़ सकता है। अगर शिमला में यानी कि जो फर्स्ट 35 या 35 में है उनका शिमला में चांस हो सकता है। कंबाइंड मेरिट लिस्ट में बता रहा हूँ मैं, जिसमें बीच बीच में अदर कैटेगरीज के भी हैं। और इसके साथ ही ओबीसी ओपन में नॉन मेडिकल में 14 सीट्स हैं, यानी 14 सीट्स ओबीसी में, ओबीसी में 14 सीट्स हैं, तो चौदह, टॉप 14 जो हैं उनको गवर्नमेंट सीट्स मिल जाएगी। यदि कोई एडमिशन या काउंसलिंग अटेंड नहीं करता है या, या अपनी फ़ीस पे नहीं करता है तो उसकी जगह पे कोई अगला कैंडिडेट आ जाता आ जाता है, तो 14 से 15वां बच्चों को भी मौका मिल सकता है <coughs> अगर किसी ने एडमिशन नहीं ली, अन्यथा टॉप 14 को गवर्नमेंट सीट्स मिल जाएंगी ओबीसी ओपन। इसके बाद जो एससी ओपन की सीट्स हैं नॉन मेडिकल में वो 18 सीट्स हैं एससी ओपन की, गवर्नमेंट सीट्स हैं, गवर्नमेंट सीट्स एससी ओपन की 18 सीट्स हैं, तो टॉप 18 जो हैं गवर्नमेंट सीट्स मिल जाएगी। ये जो मैं गवर्नमेंट सीट्स बता रहा हूँ ये दोनों कॉलेजेस की है, government college of teacher education Dharamshala में और HPU शिमला यूनिवर्सिटी में जो गवर्नमेंट सीट्स हैं उनको इन दोनों को कंबाइन मिला के ये 18 सीट्स हैं। इसके बाद एसटी ओपन जो है, एसटी ओपन की जो सीट्स हैं वो केवल 4 सीट्स हैं गवर्नमेंट एसटी ओपन की। तो अब देख लीजिए कि 4 सीट्स जो टॉप 4 के बच्चे होंगे उनको गवर्नमेंट सीट्स मिल जाएगी। इसके बाद जनरल आईआरडीपी या जनरल जो जनरल ईडब्ल्यूएस के जो स्टूडेंट्स हैं, जनरल ईडब्ल्यूएस जो ईडब्ल्यूएस यानी आईआरडीपी के हैं उनकी 11 सीट्स हैं नॉन मेडिकल में। तो जो टॉप इलेवन या ट्वेल्व होंगे उनके चांसेस हैं कि उनको गवर्नमेंट सीट्स आराम से मिल जाएगी। इसके बाद O B C I R D P में जो हैं other backward classes I R D P के कोटा के, के लिए I R D P या ई डब्ल्यू एस के लिए जिनके दो सीट्स हैं तो जो टॉप टू होंगे उनको मिल जाएगी। इसके बाद general ex serviceman, general category से और जिनके पास एक्स सर्विसमैन का कोटा है उनकी थर्टीन सीट्स हैं, यानी कि तेरह, यानी जो टॉप तेरह स्टूडेंट्स होंगे उनको गवर्नमेंट सीट्स अलॉट हो जाएगी। जनरल एक्स सर्विसमैन की thirteen seats, OBC ex serviceman की टू सीट्स हैं, ओबीसी एक्स सर्विसमैन की ओनली टू सीट्स हैं, ठीक है। टॉप टू को गवर्नमेंट सीट्स मिलेगी। इसमें से धर्मशाला भी मिल सकती है और शिमला भी भर सकते हैं आप। और साथ में S T ex serviceman की शेड्यूल ट्राइब, शेड्यूल ट्राइब की भी दो सीट्स हैं। जनरल फिजिकली हैंडीकैप्ड जो हैं, हैंडीकैप्ड जो हैं इनके लिए फोर सीट्स अलॉटेड हैं। तो जो टॉप फोर होंगे फिजिकली हैंडीकैप्ड का कोटा वाले उनको गवर्नमेंट सीट्स अलॉट हो जाएगी। तो ये रही नॉन मेडिकल की मेरिट। मेडिकल स्ट्रीम की, मेडिकल स्ट्रीम में जो हाईएस्ट मार्क्स हैं वन ज़ीरो वन यानी एक सौ एक मार्क्स उषा उषा कुमारी के टॉप पे रही है, इन्होंने टॉप किया है, तो इनकी एक रैंक है। तो जो गवर्नमेंट सीट्स की वैकेंसीज हैं वो <clears throat> धर्मशाला एंड शिमला जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, इनके जनरल ओपन की जो मेडिकल में ट्वेंटी फाइव सीट्स हैं, तो टॉप ट्वेंटी फाइव को शिमला या धर्मशाला में से एक कॉलेज मिल जाएगा अकॉर्डिंग टू their preference. अगर आप जो आपको पहले कॉलेज चाहिए उसकी प्रेफरेंस नंबर वन पे रखें, उसके बाद नंबर टू पे दूसरे कॉलेज की प्रेफरेंस रखें। ऐसा ना करें कि नंबर टू पे जिसमें कॉलेज में एडमिशन लेनी है वो डाल दें, जिसमें आप सबसे पहले जाते हैं उसको पहले नंबर पे रखें। तो जनरल ओपन के लिए मेडिकल में ट्वेंटी फाइव सीट्स हैं। इसके बाद जो ओबीसी ओपन का कोटा आता है तो आठ सीट्स जो हैं, आठ सीट ओबीसी ओपन के लिए हैं, eight seats, and SC open के लिए भी एट सीट्स ही हैं, एससी के लिए भी एट सीट्स, और इसके बाद एसटी ओपन के लिए ओनली टू सीट्स हैं गवर्नमेंट, गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट कॉलेजेस में। एंड जनरल आईआरडीपी यानी ईडब्ल्यूएस के लिए फाइव सीट्स हैं। मेडिकल स्ट्रीम में जनरल ईडब्ल्यूएस या जनरल आईआरडीपी में पाँच सीटें हैं। और लास्ट में ओबीसी आईआरडीपी के लिए, ओबीसी आईआरडीपी के लिए ओनली टू सीट्स हैं। तो आप देख सकते हैं कि अगर आप ओबीसी और आईआरडीपी का कोटा है, ओबीसी आईआरडीपी का आपको जो टॉप के टू स्टूडेंट्स होंगे उनको ही गवर्नमेंट कॉलेज, कॉलेज अलॉट हो, होंगे। तो ये तो रही मेडिकल की बात। आपको पता होना चाहिए कि आर्ट्स एंड कॉमर्स की कंबाइंड मेरिट लिस्ट बनती है और इनकी सीटें भी कंबाइंड होती है। ऐसा नहीं है कि कॉमर्स वालों का अलग बनेगा, आर्ट्स वालों का, इनका एक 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 साथ ही कर दिया जाता है। तो आप अलग अलग से ना ढूंढें और इनका एक ही जगह पे होता है, ठीक है। तो जो एक सौ सात इनकी जो हाईएस्ट मार्क्स गए हैं आर्ट्स में, अच्छा परफॉर्मेंस किया है इस बारी, एक सौ सात, एक सौ पाँच, एक सौ चार, अंकुश एक सौ तीन, general open general open, top four में जनरल ओपन है। यानी कि जो जनरल ओपन की जो सीट्स हैं थर्टी फाइव सीट्स जो हैं जनरल ओपन की है government seats arts and commerce में thirty five top thirty five forty तक फोर्टी तक आप रख के चले कि गवर्नमेंट सीट्स के लिए आप एलिजिबल हो सकते हैं, अगर किसी ने बीच में स्किप किया तो। अन्यथा आप थर्टी थर्टी फाइव तक ही सीमित रहें। इसके बाद O O B C O B C कोटे के लिए नौ सीट्स हैं ओ बी सी ओपन के लिए ओनली नौ सीट्स, नाइन सीट्स और एस सी ओपन के लिए एस सी कैटेगरी के लिए हैं पंद्रह सीट्स एस सी ओपन में पंद्रह सीट्स हैं। आर्ट्स एंड कॉमर्स में यहाँ ध्यान रखने की वाली बात यह है कि यहाँ आर्ट्स के भी होंगे और कॉमर्स के भी होंगे। एस टी ओपन के लिए फोर सीट्स हैं, फोर सीट्स एंड जो जनरल ई डब्ल्यू एस है इनके लिए एट सीट्स होंगी जनरल ई डब्ल्यू एस के लिए, यानी कि जनरल I R D P या ई डब्ल्यू एस के लिए आठ सीटें रहेंगी। इसके बाद O B C I R D P के लिए दो सीटें रहेंगी। ओ बी सी के जो I R D P हैं, S C I R D P जो हैं उनके लिए तीन सीटें हैं S C I R D P के लिए, और S T I R D P के लिए लास्ट में दस एक सीट है। एस सी जो है और I R D P का कोटा है इसका एक सीट है। और जो जनरल एक्स सर्विस मैन है, एक्स सर्विस मैन का कोटा है जिनका जनरल कैटेगरी में, उनको दस सीटें यहाँ हैं। तो आप अपनी रैंक है उसके हिसाब से पता लगा सकते हैं कि मेरा नंबर आएगा गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी या कॉलेज में या नहीं आएगा। तो यहाँ से आप अपना रैंक चेक कर सकते हो कि चौदह, पंद्रह, सोलह कौन सा रैंक है आपका। अगर आपका रैंक कम भी है तब भी आपका प्राइवेट कॉलेज अलॉट हो सकते हैं। तो अपना अगर आपको अभी भी डाउट है तो कमेंट में, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। अगर एक या दो दिन में आपको अप्लाई कर सकते हो काउंसलिंग के लिए, फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग के लिए, उसके लिए आपको सबसे पहले पेमेंट करनी होती है। काउंसलिंग ऑनलाइन ही होती है एंड आपको फाइव हंड्रेड रुपये की जो पेमेंट होती है वो करनी होती है एंड अप्लाई करना होता है काउंसलिंग के लिए। और आपका दो से तीन दिन के बाद आपका जो है रिज़ल्ट है काउंसलिंग का वो आपके ही लिंक पे आ जाता है। तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं होती, काउंसलिंग ऑनलाइन ही होती है। एंड जो फाइव थाउजेंड रुपीज़ हैं वो भी एक ही बार, एक बार ही आपको पे करने होते हैं। अगर ऐसा है कि फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में आपका नंबर नहीं आता है तो आप सेकंड राउंड की काउंसलिंग के लिए फिर से अप्लाई कर सकते हो। Thank you, thank you so much.